पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
पशुपति कुमार पारस कहीं बीच में खेल भंडोल तो नहीं करेंगे। हम ये बात इसलिए कह रहे हैं कि पशुपति कुमार पारस ने 24 घंटे के अंदर में जिस तरह से अपना फिर से विचार बदला है और पलटी मारी है, उसको लेकर के अब चर्चाएँ भी शुरू हो चुकी हैं। जैसा कि आपने देखा कि पशुपति कुमार पारस ने कुछ ही दिन पहले जब ये घोषणा कर दिया कि वो मोदी के परिवार हैं और एनडीए के साथ हैं, एनडीए के जीत में उनका हिस्सेदारी रहेगा, Bihar में 40 और देश में 400 पार वो भी शामिल होंगे और उनकी भी भागीदारी इसमें रहेगी। लेकिन अचानक से 24 घंटे पहले जब उन्होंने प्रेस वार्ता किया तब भी सब बातें ठीक ठाक थी, लेकिन अचानक से नवादा में प्रधानमंत्री की रैली से उन्होंने किनारा कर लिया। पारस ने 24 घंटा के अंदर अंतिम समय पर मार दिया है पलटी। मोदी के साथ मंच नहीं साझा करने के पीछे जरूर कोई बात है या फिर दाल में काला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2021 में जिस तरह से पशुपति कुमार पारस ने दो फाड़ कर लिया था लोक जनशक्ति पार्टी को और चिराग पासवान को अलग थलग छोड़ पाँच सांसदों के साथ वो अलग हो गए थे। केंद्र में उन्हें मंत्री पद भी मिला था और उसके बाद अचानक से सीट शेयरिंग का समझौता जब 2024 का हुआ तो पशुपति कुमार फुक्का रह गए और उन्होंने पद से त्यागपत्र भी दे दिया। आपको बता दें कि इसके बाद कहानी एक नए मोड़ पे आकर के खड़ी होती है और आज जब हमने पड़ताल करने की कोशिश की, मैं खुद उनसे मिलने गया था और जब मैं मुलाकात कर रहा था तो मैंने देखा कि उनके इर्द गिर्द कोई भी ऐसा चेहरा नहीं बैठा था जो पहचानता हो या जिसकी पहचान कोई बड़ी हो। यानी कि एक बार फिर से चार साल के बाद स्थितियां बिल्कुल उल्टा हो गई हैं। पर तब चिराग पासवान के साथ कोई नहीं था, आज पशुपति कुमार पारस के साथ कोई नहीं है और पशुपति कुमार पारस चुपचाप बैठे हुए हैं और प्रधानमंत्री का नवादा में भाषण चल रहा है। आपको बता दें कि पशुपति कुमार पारस का नहीं जाना बहुत सारी कहानियों को जन्म देता है। एक तरफ जहां उस मंच पर चिराग पासवान मौजूद थे, तो वहीं पिछले 24 घंटे से ये कयास लगाए जा रहे थे कि चाचा और भतीजा के बीच में फिर से नज़दीकियां हो जाएगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़ा काम कर दिया है। लेकिन जिस तरह से पशुपति कुमार पारस ने प्रचार में जाने से अपने आप को रोक दिया, मंच साझा करने से रोक दिया, इसका सीधा मतलब है कि कहीं ना कहीं पशुपति कुमार पारस के मन में कुछ तो बात है, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इंतज़ार करते रह गए पटना में और प्रधानमंत्री की रैली के लिए, प्रधानमंत्री के साथ मंच साझा करने के लिए उन्हें किसी ने बुलाया भी नहीं। या ये भी हो सकता है कि चिराग पासवान ने साफ कर दिया हो कि अब वो एनडीए का हिस्सा हैं ही नहीं, तो उनसे मंच साझा करने की कोई बात क्यों कही जाएगी। आपको बता दें कि ये सारी संभावनाएं इशारा कर रही हैं कि अभी दो चरण के ही नामांकन की तिथि खत्म हुई है, अभी बहुत कुछ बचा हुआ है। कहीं पशुपति कुमार पारस किसी और फिराक में तो नहीं है, कहीं सब कुछ ठीक होने का दावा करके अचानक से पशुपति कुमार पारस भी पाला तो नहीं बदल लेंगे। ये सारी संभावनाएं जीवित हैं और अंतिम समय में कुछ भी हो सकता है। हालांकि पशुपति कुमार पारस का कहना है कि वो पूरी मजबूती के साथ एनडीए के साथ हैं, लेकिन जब हमने उनसे कहा कि इस विषय पर आपसे कुछ विचार लेना चाहते हैं, आप आखिर गए क्यों नहीं, तो उन्होंने कहा कि मैं मीडिया को कोई बयान नहीं दूंगा, मैंने कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सब बातें रख दी है। अब आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं इस पूरी कहानी का एक प्लॉट नज़र आ रहा है जिसमें कहा यह जाता है कि दाल में कुछ काला है। इंतजार कीजिए, Bihar की राजनीति और Bihar में चुनावी रणनीति जितना तेज़ी से आगे बढ़ रही है, बहुत सारी बातें खुलती नजर आ रही है। आगे क्या होगा पशुपति कुमार पारस का और पशुपति कुमार पारस कौन सा फैसला लेते हैं, देखना दिलचस्प होगा। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।